Friends, welcome to career Humsafar सफ़र कामयाबी तक। तो यह दोस्त Modern History का अपना सेकंड वीडियो है और इसके अंतर्गत हम लोग कवर कर रहे हैं ghatna chakra से जितने भी इंपॉर्टेंट अभी तक पूछे गए प्रश्न हैं उन सभी का बेहतर एक्सप्लेनेशन हम लोग देख रहे हैं। तो पिछले वीडियो को आप लोगों ने काफ़ी सराहा, लेकिन वह वीडियो लंबी होने के कारण से शायद लोग कम देख पा रहे हैं उस चीज़ को, यानी ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रहे। तो हमने सोचा कि क्यों ना उन रिवीजन नोट्स को छोड़ कर के केवल क्वेश्चन को ही क्या करवा दिया जाए, रिवाइज करवा दिया जाए, उनके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो आप वीडियो को दोस्त अंत तक देखें कि आपके लिए काफ़ी इस यह ज्ञानवर्धक साबित होगा। तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश कि यदि आप अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्त वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एवं शेयर करें। चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को कहता है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमसे पूछा गया कि निम्न में से कौन सा एक मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल था। अब देखिए अंतिम गवर्नर जो था वह कौन था, मुर्शिद कुली खां। मुर्शिद कुली खां को आपका 1717 में फर्रुख सियार, फर्रुख सियार को ही कहा जाता है, आपको पता होना चाहिए, घृणित कायर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, घृणित कायर, ठीक है। और इसने सरसत 1717 में क्या किया था, आपका मुर्शिद कुली खां को नियुक्त किया था बंगाल का गवर्नर। उसके बाद उसकी मृत्यु हो जाती है, उसके बाद उसका दामाद है जो बैठता है सुजाउद्दीन, बंगाल का सूबेदार बनेगा। उसके बाद यह जो है यानी भोग विलास में लीन होने के कारण से इसे रंगीला बादशाह का क्या दिया जाता है, आपका उपाधि दिया जाता है। इसके बाद है जो सिराजुद्दौला भी बैठेगा। हाँ, तो यहाँ पे हम बात करें तो मुर्शिद कुली खां यानी अंतिम गवर्नर था, ठीक है। और इसने अपनी राजधानी कहाँ, तो ढाका से मकसूदाबाद, और मकसूदाबाद से यहाँ पे हम बात करें तो इसने अपनी राजधानी मकसूदाबाद का नाम बदल कर करके मुर्शिदाबाद कर दिया था। चलिए आगे की बात करें, एक चीज़ और इसमें था कि इसने भूमि बंदोबस्त में इजारा व्यवस्था आरंभ किया था। नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ पे निम्न में से कौन सा जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ किया, तो कौन था यह ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ करने वाला जो यहाँ युद्ध था, प्रारंभ शुरुआत की बात करें तो ब्रिटिश प्रभुत्व बंगाल में शुरू होगा तो आपका या भारत में होगा तो प्लासी का युद्ध। और प्लासी का युद्ध आपको पता होना चाहिए कि यह 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को होगा, जबकि इससे पहले एक ब्लैक होल की घटना घटी थी आपका कब, तो आपका 20 जून 1756 को ही थी, जिसमें 146 लोगों को एक कमरे में 18 फीट गुना चौदह गुना चौदह फीट दस इंच के कमरे में क्या कर दिया गया था, बंद। और इसमें से 146 में से मात्र 23 लोग ही बचे थे, ठीक है, जिसके कारण से इसे ब्लैक होल की घटना के नाम से जाना जाता है। तो एक साल पहले की बात है। तो यहाँ पे बात करें निम्न से कौन सा युद्ध था जो भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ किया, प्लासी का युद्ध। जबकि बक्सर का युद्ध जो था सबसे निर्णायक युद्धों में से था और यही है जो ब्रिटिश सत्ता को स्थापित करेगा, उसकी शक्ति को दर्शाएगा बक्सर का युद्ध, ठीक है। और यहाँ पे प्लासी का युद्ध लड़ा गया था रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच, और यह कारण था कि मीर जाफर, यार लतीफ़ और राय दुर्लभ इसके जो सेनापति थे, इन्होंने ही क्या कर दिया था, छल कर दिया था, धोखा दे दिया था, ठीक है।
तो यही कारण से यह सिराजुद्दौला इस जगह पे हार जाता है। चलिए आगे की हम बात करें, सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव द्वारा परास्त हुआ कौन से युद्ध में? तो आपका प्लासी के युद्ध में तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन की बात है। यहाँ पे भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक किसे माना जाएगा? तो आपका लॉर्ड क्लाइव को। और इसी के संबंध में कहा जाता है कि यह है जो रॉबर्ट क्लाइव के संबंध में पीट महोदय ने कहा है कि यह स्वर्ग से उतरा सेनानायक था, ठीक है। और यह कब से कब तक रहेगा? सत्रह सौ सत्तावन से साठ और फिर सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ के बीच रहेगा और यह वास्तविक संस्थापक माना जाएगा। यहाँ पे देखिए यही क्वेश्चन स्वर्ग से उतरा सेनानायक, यह पीट का महोदय का कथन है और किसके संबंध में कहा गया है? तो रॉबर्ट क्लाइव के संबंध में कहा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम देखें तो यहाँ पे सिक्स नंबर क्वेश्चन आपका क्या है, प्लासी का युद्ध कौन से मैदान में हुआ था? सॉरी, प्लासी का युद्ध का मैदान कहाँ है? तो आपका पश्चिम बंगाल और पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में है और भागीरथी अर्थात आपका हुगली नदी के निकट में है। चलिए आगे की हम बात करें, प्लासी का युद्ध लड़ा गया था तो प्लासी का युद्ध लड़ा गया था आपका तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, किसके बीच? सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच। और यह वास्तविक संस्थापक माना जाएगा। और यह क्या होगा? प्रारंभिक निर्णायक युद्ध, निर्णायक तो साबित आपका सत्रह सौ चौंसठ वाला होगा, लेकिन यह कूटनीति जीत कही जाती है प्लासी वाली। चलिए निम्न में से कौन सा, यानी निम्न में से किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर लाया था? तो मुर्शिदाबाद से मुंगेर लाया था आपका कौन? आपका मुर्शिदाबाद से आपका देखिए ढाका से लाया मकसूदाबाद, कौन आपका यहाँ पे सबसे पहले कौन था? सबसे पहली बात हमने आपको बताया यहाँ पे कि राजधानी ढाका से लाया मकसूदाबाद और मकसूदाबाद का नाम बदल करके मुर्शिदाबाद किया कौन? मुर्शिद कुली खां ने कर दिया, ठीक है। अब देखिए मुर्शिद कुली खां कर दिया, तो मुर्शिद कुली खां के समय से तो मुर्शिदाबाद था। उसके बाद है जो जब मीर कासिम आया तो मीर कासिम अपना राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर कर लिया। मुर्शिदाबाद से मुंगेर किया ताकि हम ब्रिटिश प्रभाव से क्या हो सके, बच सकें। और यहाँ पे क्या करता है कि अपना जो भी सेना रहेगा यूरोपीय पद्धति से प्रशिक्षित करता है और मुंगेर में तोपखाना वगैरह का भी शुरुआत करता है। यही कारण से आज देखिए मुंगेर में बंदूक वगैरह की फैक्ट्री भी है, उसी की एक देन कही जा सकती है। चलिए आगे की हम बात करें तो सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के प्रभुत्व को स्थापित किया तो वह कौन था? बक्सर का युद्ध। लेकिन शुरुआत कहाँ से? प्लासी के युद्ध से। बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ, बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को बक्सर के युद्ध में किसकी किसकी सेना लड़ी थी, जरा आप सुनेंगे तो आपका एक तो इधर से मीर कासिम रहेगा, इधर से मीर कासिम है, ठीक है, उधर से आपका अवध का नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली में शासन चल रहा होता है शाह आलम द्वितीय का। इन तीनों ने मिलकर करके अपनी संयुक्त सेना को लड़ाई किससे? अंग्रेज से, ठीक है। और इन तीनों की सम्मिलित सेना, इधर से आपका मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय, और इधर से आपका अंग्रेज, और अंग्रेज किसे हरा देगा? इन तीनों की सम्मिलित सेना यहाँ पे हार जाती है। और इस प्रकार से इलाहाबाद तक का क्षेत्र अंग्रेजों के कब्जे में आ जाता है और दिल्ली का दरवाज़ा खुल जाता है। और यहीं पे कहा जाता है कि यह है जो सबसे यानी कहने का मतलब निर्णायक होगा, क्योंकि अभी तक अंग्रेज अपना क्या नहीं दिखाए थे, ताकत नहीं दिखाए थे, सैन्य बल का प्रयोग यानी उतने बेहतर ढंग से इस्तेमाल नहीं कर पाए थे। अब दिखा दिया उन्होंने कि अंग्रेज को टक्कर देने वाला अब कोई नहीं है, ठीक है। और सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का ये लोग हार जाते हैं, ठीक है। और दिल्ली का दरवाज़ा का रास्ता जो यानी कह सकते हैं कि दिल्ली का दरवाज़ा अब एक तरह से खुल जाता है इलाहाबाद वगैरह जीतने के बाद, ठीक है। इस बात को आप ख्याल रखेंगे। चलिए, बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो दिल्ली का शासक कौन था? शाह आलम द्वितीय था। बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो इधर तो बंगाल का नवाब जो सत्रह सौ सत्तावन में सुरा सिराजुद्दौला को धोखा दिया था, कौन? मीरजाफर, वही रहेगा, ठीक है। चलिए आगे, अब बक्सर की लड़ाई से संबंधित एक बात और रखेंगे कि बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का गवर्नर जो था वह बेनिस्टॉट था और यहाँ पे सेना के कमान जो था हेक्टर मुनरो के हाथों में था। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन को देखें। निम्न में से जिस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी की दीवानी प्रदान की थी तो यह कौन था? तो अब देखिए दीवानी प्रदान करेगा शाह आलम प्रथम नहीं, शाह आलम द्वितीय, ठीक है। बारह अगस्त आपका सत्रह सौ पैंसठ को, सत्रह सौ चौंसठ में आपका हार जाएगा। कौन हारेगा? तो आपका इन तीनों की सम्मिलित सेना हार जाएगी, मीर कासिम, सिराजुद्दौला सॉरी शाह आलम द्वितीय और शुजाउद्दौला, इन तीनों की सम्मिलित सेना हार जाती है। उसके बाद क्या होगी कि यहाँ पे शुजाउद्दौला से रॉबर्ट क्लाइव फिर आ जाएगा सत्रह सौ पैंसठ में आपका, क्योंकि सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के आपका सत्रह सौ साठ रहेगा और सत्रह सौ पैंसठ से लेकर के सड़सठ फिर आ जाएगा रॉबर्ट क्लाइव ही। तो यह क्लाइव क्या करता है कि शुजाउद्दौला से शुजाउद्दौला से क्या करेगा, इलाहाबाद की संधि करेगा अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में, और कहे कि चलो बुलाओ उसको, किसको, अपना दोस्त शाह आलम द्वितीय को बुलाएगा और उससे कहता है कि तुम क्या करो, मेरी स्वाधीनता स्वीकार करो, ठीक है। यह स्वाधीनता तो एक तरह से स्वीकार करता ही है, इलाहाबाद की संधि भी होगी और यहाँ बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी 12 अगस्त सत्रह सौ सत्रह सौ पैंसठ को कौन दे देगा, शाह आलम द्वितीय। किसे दे देगा, तो आपको अंग्रेजों को यह दे देता है, ठीक है। यह दे तो दिया इधर आपका शाह आलम द्वितीय, लेकिन सत्रह सौ अट्ठासी में अब इस समय होता है करार क्या होता है कि 26 लाख रुपए देने हैं आपको शाह आलम द्वितीय को, कौन देगा, अंग्रेज। तिरपन लाख रुपया निजामत के रूप में देना होता था, ठीक है, किसे, अंग्रेज को, वो तो ठीक था। लेकिन सत्रह में इसे क्या कर दिया, कर दिया। और 1803 में क्या करेगा, दिल्ली पर कब्जा कर लेगा। कौन, आपका अंग्रेज, ठीक है। 1806 में चल बसता है। इसके बाद के जो भी शासक आएंगे वह पेंशन भोगी बन करके ईस्ट इंडिया कंपनी के रह जाते हैं। और 1806 से सैंतीस, ठीक है, और आपका यानी कौन रहेगा यहाँ पे, अकबर द्वितीय अठारह छः सैंतीस और बहादुर शाह जफर द्वितीय, यानी सैंतीस से सत्तावन के बीच ईस्ट इंडिया कंपनी का पेंशन भोगी मात्र रह जाता है। और यही आपका क्या था, यानी अंतिम, यानी कहने का मतलब है मुगल वंश से संबंधित शासक यहाँ पे आ जाएगा, यानी मुगल वंश यहाँ से ख़त्म हो जाएगा। चलिए आगे की हम बात करें, 1765 में ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी किसने प्रदान की थी, तो मुगल सम्राट क्या, शाह आलम द्वितीय था। चलिए आगे की हम बात करें, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 70 नंबर। तो यहाँ पे किस गवर्नर के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को शाहनशाह शाह आलम द्वारा बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी दी गई? तो बिहार और यानी किस गवर्नर के कार्यकाल में यहाँ पे कह रहा है, तो क्या था, कौन था, यहाँ पे आ गया था लॉर्ड क्लाइव। लॉर्ड क्लाइव के शासनकाल में सत्रह सौ सत्तावन से 60 रहेगा, 1765 में आपको दीवानी मिलेगा और 65 में लॉर्ड क्लाइव आ ही जाता है और यही इलाहाबाद की संधि शुजाउद्दौला से करता है। चलिए आगे की हम बात करें तो सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी प्रदान की, तो 12 अगस्त 1765 को। चलिए यह है जो आपका पूछा हुआ क्वेश्चन है BPSC का है। इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का दीवान किसे नियुक्त किया था? अब देखिए 1765 में ही रॉबर्ट क्लाइव जब आएगा तो द्वैध शासन लाएगा और द्वैध शासन के तहत क्या करेगा, मोहम्मद रजा खां और सिताब राय को आपका दीवान नियुक्त करेगा। और यह दीवान नियुक्त करेगा किस लिए, कारण क्या था कि उस समय आप समझ सकते हैं कि अंग्रेज डायरेक्ट आए, उन्हें दीवानी भी मिल गई, ठीक है, तो उन लोग तो उन लोगों को व्यवस्था यहाँ का पता नहीं था, अतः इंडियन को ही नियुक्त किया, ठीक है। और उसमें बंगाल के लिए आपको मोहम्मद रजा खां और बिहार के लिए राजा सिताब राय को वह नियुक्त करता है। चलिए यह हो गया। नेक्स्ट की हम बात करें तो 1765 की दीवानी प्रदान किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले निम्नलिखित में से किस पर्वतीय के संपर्क में आया? अब देखिए यहाँ पे बात करें कि 1765 में सिलहट की भी दीवानी से मिल जाती है। तो एक होता है गारो हिल्स और एक जयंतिया हिल्स, तो दोनों के बीच संपर्क साधने के लिए यह क्या करता है कि यहाँ पे रोड बनाता है, और रोड बनाएगा तो यहाँ पे रहेंगे खासी जनजाति, और यहाँ पे खासी जनजाति रहेगा तो इसका नेता कौन रहेगा, तीरथ सिंह, और यही तीरथ सिंह के नेतृत्व में यह क्या कर देता है, विद्रोह कर देता है। तो सबसे पहले संपर्क में आएंगे आपका किसके जनजाति, कौन से जनजाति, खासी के संपर्क में। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़े, 21 नंबर। तो 18वें शतक में भारत में लड़े गए युद्धों में सबसे, इसे है मतलब कलाक्रम लिखना है कि कौन सा सबसे पहले हुआ कौन सा सबसे बाद हुआ। तो इसमें देखें तो अंबर का युद्ध सत्रह सौ उनचास में, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में, 1760 में बांडीबास और बक्सर का जो युद्ध होगा 1764 में होगा, ठीक है। तो इस बात का ख्याल रखेंगे। और अंबर का जो युद्ध होगा वहाँ पे मुजफ्फर जंग, चंदा साहब और फ्रांसीसी की संयुक्त सेना, ठीक है, अनवरुद्दीन के को क्या कर देता है यहाँ पे पराजित कर कर करके इसकी हत्या कर देता है, ठीक है। चलिए प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन सिराजुद्दौला और किसके बीच, रॉबर्ट क्लाइव के बीच होता है, जिसमें प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला क्या आपका हार जाता है। बांडीबास का युद्ध आपको पता होना चाहिए काउंट लाली और सर आयरकुट के बीच, यानी सर आयरकुट आपका रहेगा कौन, इंग्लैंड का, और काउंट लाली आपका क्या रहेगा, फ्रांसीसी, काउंट लाली हार जाता है। चलिए बक्सर के युद्ध की हम बात करें तो बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में होगा और सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध होगा, जिसमें यहाँ का जो अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करेगा हेक्टर मुनरो, ठीक है, और हेक्टर मुनरो हरा देता है तीनों का सम्मिलित सेना, मीर कासिम, मीर कासिम, शुजाउद्दौला और एक आपका कौन रहेगा, आपका शाह आलम द्वितीय, ठीक है। चलिए आगे की हम बात करें तो उस फ्रांसीसी सेनापति का नाम बताएं जो सत्रह सौ साठ में बांडीबास में पराजित हुआ था, ठीक है। तो फ्रांसीसी सेनापति कौन था, काउंट लाली था, वही पराजित हुआ था। चलिए नेक्स्ट की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट हम बात करें बांडीबास का युद्ध कब हुआ, तो सत्रह सौ साठ में बाईस जनवरी सत्रह सौ साठ को, और ब्रिटिश ने फ्रेंच को क्या किया था, हराया था। और ब्रिटिश के तरफ से थे कौन, सर आयरकुट, और उधर से काउंट लाली फ्रांसीसी। चौबीस की हम बात करें जो कि लगभग नई समाप्ति की ओर हम लोग बढ़ चुके हैं, ठीक है। तो कौन सा युग्म सही सुमेलित है, तो देखिए बक्सर का युद्ध आपको पता है कि इधर मीर कासिम था, शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय के साथ में कौन लड़ा था आपका, इधर से ब्रिटिश सेना, ठीक है, हेक्टर मुनरो की बीच लड़ाई हुई थी। तो यहाँ पे तो यहाँ पे मीर जाफर और क्लाइव तो था नहीं, मीर जाफर तो उस समय बंगाल का नवाब था। बांडीबास का युद्ध सत्रह सौ साठ में बाईस जनवरी सत्रह सौ साठ को ही, जिसमें फ्रांसीसी और क्या ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुई थी, सही है, जिसमें इसका काउंट लाली था और ईस्ट इंडिया कंपनी का था कौन, आपका आयरकुट। चलिए चिलैया वाला जो युद्ध हुआ आपका यहाँ पे जो यह युद्ध हुआ था, याद रखेंगे दोस्त, यहाँ पे चिलैया वाला, तो चिलैया वाला जो युद्ध होगा तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास को लॉर्ड गफ और सिख सेना शेर सिंह के बीच हुआ था, और यह मैच कहिए कि टाई हो गया था, यानी कोई यानी अनिर्णायक युद्ध हुआ था। उसके बाद खुर्दा का युद्ध सत्रह सौ पंचानवे में निजाम और मराठा के बीच हुआ था, ठीक है, और मराठा इसमें जीत गया था और निजाम इसमें क्या हो गया था, पराजित हो गया था। चलिए आगे की बात करें तो हम 25 नंबर क्वेश्चन को देखें, निम्न में से किसने भारत में अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किया, तो सर्वाधिक विरोध कौन करेगा आपका, मराठा, और इसके कारण से चार मराठा युद्ध होंगे, ठीक है, और उसके बाद है जो अंग्रेज इनका फिर दमन कर सकेगा। इसका मतलब है इस प्रकार से यानी हम लोगों ने कवर किया, यानी बंगाल ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब से संबंधित बातें। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करेंगे पंजाब एवं मैसूर से संबंधित बातें, ठीक है, कि किसके बीच कौन से युद्ध होंगे, और उसके बाद है जो फिर हम लोग गवर्नर जनरल की बात करेंगे। तो आप बने रहेंगे मेरे साथ दोस्तों, और लगातार हम लोग केवल आप वीडियो को देखते जाइए, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। आपके पास क्वेश्चन बैंक है, आप सुन कर कर लगाएंगे, थोड़ा सा आसान आपके लिए पड़ेगा। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।